question number 133 the common roots of the equation z square plus 2z square plus 2z plus 1 equal to 0 and z to the power 2017 plus z to the power 2018 plus 1 equal to 0 are means हमें बताना आए कि इन दोनों equation में common roots कौन से होंगे तो इसे हम simply attempt trial method से भी कर सकते हैं कैसे देखिए दो आप्सन में अपनी पास जो roots given है वो है 1, minus 1, omega, omega square देखो यही तो roots given है ठीक है तो अगर हम 1 को देखें तो यहां पर यह देखिए यह बारी जो equation है यह 1 को satisfy नहीं कर रहे है ठीक है तो यह तो common roots होई नहीं सकते दोनों में minus 1 भी हम अगर check करते हैं तो यह तो हो जाएगा यह आ जाएगा minus 1 ठीक है यहां पर आजाएगा 1 plus 1 minus 1 तो यह भी satisfy नहीं कर रहे है तो minus 1 और 1 यह दोनों satisfy नहीं कर रहे हैं तो अब हम check करेंगे omega and omega square तो देखो अगर यह दोनों satisfy नहीं कर रहे हैं तो option a भी नहीं हो सकता option b भी नहीं हो सकता option c भी नहीं हो सकता तो जो only option अपने पास लेप्ट रहाता है बोलता है option D कंदी का एक तो तरीक अपने पास यह है और उमेगा और स्क्वेर को हम इसमें verify करके देख सकती है और हम verify करेंगे तो इसमें यह satisfy करेंगे